अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को और पे प्रेस कर दीजेगा और इस वीडियो को भी लाइक कर दीजेगा So Hello Everyone, स्वागत है आपका हमारे यूट्रीब चैनल फेक्टोमेनिया में इस होगा इस आज के हमारे फेक्ट्स आपने शायद ही सुने होंगे तो वीडियो को एंड तक सरूर देखेगा Fact No.1, एक स्पैनिश फैशन डिजाइनर थे जिनका नाम मैनल टोरिस था उन्होंने वर्ल्ड्स का फस्ट क्लोथ स्प्रे बनाया है जिसको आप बॉडी पे अप्लाई करके वापिस निकाल भी सकते हैं उस कपड़े को धो भी सकते हैं मतलब एकदम ओरिजिनल कपड़ा लग उसको लगता है कि वो एक गाये हैं वो घास खाएगा गायों की तरह बढ़ताब करेगा कितनी अमेजिंग बात है आप जब भी छीखते हैं तो क्या आपने कभी सोचा है कि आपकी ड्रॉपलेट्स किती दूर तक जाती हैं दरसल आपकी जो छीख की रफटार होती है वो 160 किलोमेटर पर आवर होती है और आप एक बार में 40,000 ड्रॉपलेट्स तक निकाल सकते हैं प्राइब करने का मण है वो प्लीज सैलम में चले जाये जाए विछ स्कूल में इंसेन भाई अब पतानी चाइना को पहाडों से क्या प्यार है, क्या मतलब उनको पहाडों से लगा है नेक्स school हमारा है Garneri school जो की अबयोंशी cluster चाइना में है और ये भी पहाडों के बीट से एक रस्ता गुदे ईसका नाम है लोमा वे और इसके एक ही टीचर है जिनका नाम है शेन क्यूजिन और ये बच्चों को यहां से ले जाते हैं देखिए तक नमबर फाइफ क्या आपने कभी सोचा है कि बारिश के बादल जो सफेद होते हैं बारिश से पहले हमेशा हमेशा काली क्यों हो जाते हैं आपने देखा तो अगर लेकिन सोचा नहीं होगा तो दरसल बारिश से क्या गिरता है पानी और इनी बादलों में होता है श्टोर्ड पानी तो पानी की वज़़े से जो लाइट सूरच की होती है वो मतलब ट्रांसलूसेंट हो जाती है अच्छे से पास नहीं हो पाती है तो इसी की वज़़े से जब बादलों से लाइट नहीं पास उन पाती तो वो काले दिखते है अब सबसे होट प्लेस की बात करें तो साहारा डेजर्ट हर साल कोई ना कोई रिकॉर्ड बनाता है होट प्लेस का और अभी तक में सबसे अदा 60-70 डिग्रीज ही होगा सबसे अ मैं आपको कहूँ कि कोई क्रीचर है जो इनसे दुगने एक्स्ट्रीम टेंप्रेचर को भी एकदम मतलब चुट्कियों में आसानी से आप सर्वाइब कर सकता है क्या सकते हैं ऐसा कोई क्रेचर अर्थ पे आप क्या सोचेंगे दर असल एक क्रेचर है जिसका नाम है टाडी जो की माइनस सवेंटीटू डिए से लेकर वन फिफ्टी डिग्री तक सर्वाइब कर सकता है बहुत ही असा क्रेचर है जो कि सिर्फ वन मिलिमीटर ही ही यू जाय है इसको आप आप अनिमल भी कह सकते हैं और इसको वाटर वियर भी कहते हैं ये बहुत ही आसानी से आपको कह से स्पेस में और यहां तक की चान तक भी बिजा है लेकिन ये अर्थ का पहला क्रेचर है जो की सर्वाइब करा है एकदम ही आसानी से जैसे उसके लिए कोई आम बात हो बहुत साइंटिस्ट को तो लगता है कि एक आउटर स्पेस से आया हुआ क्रेचर है जो भी किसी में ड्र झाल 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 झाल